ईडी की कार्रवाई के दौरान सीए सुमन कुमार के पास जो पैसा बरामद हुआ था, अब उसका पता चल गया है कि वो पैसा किसका था और किसके कहने पे वहां गया था। उसमें एक बड़ा हिस्सा खुद सचिव पूजा सिंघल का है। क्या कुछ और डिटेल ईडी ने कोर्ट के सामने कहा और क्यों ये माना और कोर्ट को क्यों ये बताया कि उनके पास मनी लॉन्ड्रिंग का पर्याप्त सबूत है, उस सारी जानकारी हमारे सहयोगी संजय आपको देंगे। संजय, जब कोर्ट के पास दलील रखा कि इनको हमको गिरफ्तार करना है दीजिए या हमको इनको कस्टडी में लेने दीजिए, तो क्या कुछ कहा ईडी?
देखिए बाबा, जिस तरीके से पिछले पाँच दिनों से ईडी लगातार आईएएस पूजा सिंघल और उनके करीबियों पर कार्रवाई कर रही है और बीते रात यानी कि जब कोर्ट में गिरफ्तारी के बाद पूजा सिंघल को पेश किया गया तो उस दौरान रिमांड लेने के लिए जो तर्क ईडी के द्वारा जो साक्ष्य वहां पर पेश किया गया कोर्ट में, उसके मुताबिक वो कॉपी अभी जो है हम लोगों के पास मिली है और उसके मुताबिक ईडी के कस्टडी में जो सुमन कुमार, जो कि आईएएस अभिषेक झा, माफ़ कीजिएगा, आईएएस पूजा सिंघल के जो पति हैं अभिषेक झा, उनके अकाउंटेंट ने जो बयान दिया है, जिनके घर से 19 करोड़ 31 लाख रुपया बरामदगी हुए थे, कैश की बरामदगी हुई थी, उसमें सुमन कुमार ने यह कबूल किया है कि यह पैसा पूजा सिंघल का है और इतना ही नहीं, ज़्यादातर पैसा इसमें पूजा सिंघल का है।
पूरा का पूरा पैसा,
और सुमन कुमार ने ईडी के सामने यह कबूल किया है कि आईएएस पूजा सिंघल के निर्देश पर जहां-जहां वो सुमन कुमार को बोलती थी कि जाकर के पैसा उठाना है, वहां से रिसीव करना है, तो सुमन कुमार का दरअसल यह काम था। एक तरीके से आप समझिए कि वो एजेंट के भूमिका में जो है आईएएस पूजा बिल्कुल कुरियर बॉय की तरह जो है काम कर रहा था, जैसा कि उसने खुद कबूल किया है ईडी के समक्ष, जैसा कि ईडी ने कोर्ट के सामने जो है बताया भी है कोर्ट में।
कोरियर बॉय टाइप का था,
और उसी में यह कहा गया है कि सुमन कुमार जो है पूजा सिंघल के लिए पैसा कलेक्शन का काम करता था, जहां जहां आईएएस पूजा सिंघल बोलती थी वहां से जाकर के पैसा लाता था। और जो एक बहुत बड़ा सवाल पूरे राज्य के लिए नहीं बल्कि पूरे देश भर के लिए जो है एक, एक बना हुआ था कि ये जो 19 करोड़ इकतीस लाख रुपया की जो बरामदगी हुई है वो पैसा है आखिर किसका, क्योंकि सुमन कुमार जब अरेस्ट किया गया तो उसने यह बोल दिया था पहले दिन कि ये पैसा उसका है। उसके बाद वो मुकरा, उसके बीच में जब सदर अस्पताल में उसकी मेडिकल रिपोर्ट के लिए उसको जब लाया गया तो उस दौरान वो बोल दिया कि कई लोगों का नाम ले दबाव बना रही है।
हाँ, ईडी दबाव दे रहा,
लेकिन ईडी लगातार जब रिमांड में रख करके सुमन कुमार जो कि चार्टेड अकाउंटेंट है पूजा सिंघल के पति का, उससे जब लगातार पूछताछ कर रही थी तो उसमें जो कबूलनामा है वो यही है कि पूजा सिंघल का ये पैसा है। और पूजा सिंघल का सिर्फ ये पैसा ही नहीं है, पूजा सिंघल के इशारे पर जो है वो पैसा कलेक्शन का भी काम करता था।
तो किसके यहाँ से लाता था पैसा, ये भी कुछ बताया है?
नहीं बाबा देखिए, उसका नाम अभी तक सामने नहीं आया है कि कहाँ कहाँ से वो पैसा कलेक्ट करता था। उन नामों की जो लिस्ट है वो हम लोगों तक अब तक नहीं आ पाई है। लेकिन हो सकता है कि जिस तरीके से अभी फिर से आज जब पाँच दिनों का रिमांड समाप्त हुआ, चार दिनों का रिमांड फिर से कोर्ट ने दिया है अकाउंटेंट सुमन कुमार का, तो इसके बाद जब आगे की जब पूछताछ उससे जब जारी रहेगी तो हो सकता है कि कुछ नाम भी सामने आए। लेकिन इसके बाद जो दूसरा जो सबसे दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है वो खबर ये है बाबा कि ये सिर्फ अब मनरेगा का ही मसला नहीं रहा है। चूंकि ईडी कार्रवाई कर रही है तो मनरेगा घोटाले के साथ साथ जो है अब पल्स जो हॉस्पिटल है आईएएस पूजा सिंघल के जो पति के, के नाम पर और उनके रिलेटिव्स के नाम पर, अब उसमें भी मसला जा करके जो है फंस चुका है।
क्या ये पैसा वहाँ भी लगा है
क्योंकि क्योंकि जो सुमन कुमार ने जो बयान दिया है उसके मुताबिक पल्स का जो ज़मीन जो खरीदारी हुआ है उसके लिए तीन करोड़ रुपया ranchi के एक रिनाउंड बिल्डर, हालांकि उसका नाम उसमें उस पेपर में अभी डिस्क्लोज नहीं किया गया है, लेकिन यह कहा गया है कि सुमन कुमार के द्वारा पूजा सिंघल के कहने पर ज़मीन खरीदने के लिए तीन करोड़ रुपए का जो है कैश भुगतान किया गया उस बिल्डर को जो ज़मीन दिलाया है।
उस बिल्डर को?
तो ये सारी चीज़ें जो है धीरे धीरे खुल करके आ रही हैं। अभी पूजा सिंघल को भी रिमांड में ले लिया गया है, आज आज भी उनसे बातचीत हुई, पूछताछ हो रही थी, अभी भी लगातार पूछताछ जारी है। आईएएस के जो पति हैं अभिषेक झा, उनसे आज तीसरे दिन भी आज पूछताछ, उनको भी आज ईडी दफ्तर बुलाया गया था, हालांकि उनकी अरेस्टिंग नहीं की गई है, लेकिन लगातार इस तरीके की जो है पूछताछ चल रही है। इसके अलावा एक और जो बड़ी खबर है और वो खबर ये है जिसके आधार पर ईडी ने कोर्ट से कहा कि इनको पूजा सिंघल को हमको रिमांड पर दीजिए क्योंकि आगे और भी पूछताछ करनी है, और इन्हीं सब साक्ष्य की को आधार बना करके जो है पूजा सिंघल को गिरफ्तार भी किया गया। तीसरी बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर यह है, जैसा कि ईडी ने कोर्ट में कहा है कि पूजा सिंघल जो है मनी लॉन्ड्रिंग मामलों में संलिप्त रही हैं और इसका साक्ष्य जो है पर्याप्त साक्ष्य ईडी के पास है। तो अब देखिए कि इस तरह जो भी चीज़ें निकल करके आ रही है वो आईएएस पूजा सिंघल के लिए जो है उनकी मुश्किलें और बढ़ाने वाली है। लगातार जो है उनके खिलाफ खबरें आ रही है और उनके खिलाफ साक्ष्य भी जो है एकजुट हो रहे हैं।
तो क्या ये अभी तक चल पाया किसी भी सोर्सेज से कि ये टोटल पैसा 19 करोड़ 31 लाख ही था या ये पहले और ज़्यादा पैसा था जो कहीं और इन्वेस्ट कर दिया गया हो, या इतना ही बचा हो, या इससे कम पैसा था, एक दिन पहले ही लाया गया पैसा, ये सब कुछ जानकारी मिली?
नहीं देखिए बाबा, वहाँ पे ना केवल सिर्फ पैसा ही नहीं मिला है, उन 19 करोड़ 31 लाख रुपया तो कैश बरामदगी हुई और इसके अलावे तकरीबन 150 करोड़ रुपया का जो है इन्वेस्टमेंट के भी कागजात मिले हैं। उन्हीं सब कागजातों के आधार पे जो है ईडी लगातार पूछताछ कर रही है। ईडी कार्यालय में लगातार puja singhal, puja singhal के पति अभिषेक झा और उनके अकाउंटेंट, चार्टेड अकाउंटेंट सुमन कुमार, उनसे लगातार पूछताछ हो रही है। और जो सवाल आप कर रहे हैं वही सवाल जनता के भी मन में है और ईडी के मन में भी, ईडी के पास भी जो है कई सवाल ऐसे हैं जिसके जवाब जो है उनको तलाशने हैं। और यही वजह है कि लगातार जो है अकाउंट चार्टेड जो अकाउंटेंट चार्टेड अकाउंटेंट हैं उनका जो है रिमांड की अवधि बढ़ा, बढ़ाया गया है। चार दिन फिर से जो है कोर्ट ने उनको दिया है। महत्वपूर्ण खबर जो है बाबा, चूंकि लगातार खबरें जो जनता देख रही है लगातार ias puja singhal प्रकरण से जुड़ी हुई खबरों को लेकर के, जो सबसे महत्वपूर्ण खबरें अभी जो फिलहाल निकल करके आ रही है वो यही है कि जो पैसों को लेकर के जो एक खबर थी कि आखिर ये पैसा है किसका, आखिर किसका किसका नाम आएगा, तो उसमें सुमन कुमार ने जो है कबूल कर लिया है और उसमें यह कहा है कि ज़्यादातर पैसा इसमें से जो है वो puja singhal का है और वो puja singhal के डायरेक्शन पे जो है वो जाकर के पैसा कलेक्ट करता था। जहां से puja singhal बोलती थी कि वहां से जाकर के पैसा उठा लो, वहां से जाकर के वो पैसा उठाता था।
शुक्रिया। तो जो रिनाउंड बिल्डर का नाम अभी गुप्त रखा गया है, हो सकता है संभवतः ईडी का अगला कदम उन्हीं के आवास पर पड़े और उनकी भी मुश्किलें बढ़ सकती है।
बाबा, इसके पहले हम लोग समाप्त करें, आज एक सरावगी बिल्डर्स के यहाँ ईडी की छापेमारी भी चल रही है, तो कई सारे नाम आएंगे।
हमारी चल रही
हो सकता है कि ये नाम डिस्क्लोज नहीं किया गया होगा कोर्ट के सामने, लेकिन कई सारे नाम जो हैं धीरे-धीरे आपको देखने को मिलेगा।
तो ऐसा नहीं है कि ये टोटल पैसा सिर्फ मनरेगा घोटाला का ही है, ये पैसा कहीं बाद में भी कलेक्ट किया गया, कहीं पहले भी कलेक्ट किया गया, ऐसा सीए ने ईडी को बयान दिया है। तो अब ये तथ्य ईडी ने जो अपने पक्ष में कहा कोर्ट से गिरफ्तार करने से पहले या रिमांड लेने के बाद, जैसे जैसे और डेवलपमेंट होगा इस खबर में, पैसा कहाँ था, टोटल पैसा कितना था, कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट हुआ, वो भी हम आप तक जरूर लेकर पहुंचेंगे। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.